Oreo Bread Cake बनाने के लिए मैंने लिया है नौ स्लाइसेस ब्रेड की। अब हम उन सारी ब्रेड्स के स्लाइसेस के एजेस को कट कर लेंगे। तीन स्लाइसेस हम लेंगे चौकोर शेप में काट के और अब बाकी की जो छः स्लाइसेस है उसके भी हम एजेस को काट लेते हैं। और काटने के बाद अब हम इसको एक कटोरी लेंगे और कटोरी लेके इस स्टाइल से हम इसे कट करेंगे। इस स्टाइल से कट करने पर एक बहुत ही अच्छा हार्ट शेप फॉर्म होगा। ये देखिए, इस तरीके से हमें काटना है और जब हम इसे निकालेंगे तो आप देख सकते हैं ये हाफ हार्ट शेप का कट होके निकल रहा है। हम इसी तरह से बाकी छः स्लाइसेस को कट कर लेंगे। अब मैंने लिया है ये तीन पैकेट दस वाले Oreo Biscuit के, जिसे हम एक एक करके निकाल लेंगे और अब हम इसे दो पीसेस में डिवाइड कर लेंगे। दो पीसेस में डिवाइड करने के बाद हम इसकी क्रीम को सेपरेट करेंगे एक चाकू की हेल्प से। दो पीसेस में इसे ब्रेक कर लें और इस तरीके से इसकी क्रीम को निकाल कर अलग किसी बर्तन में रख दें। और अब हम इसे एक मिक्सी जार में क्रश करने के लिए डाल देंगे। इसे हमें ड्राई क्रश करना है तो हमें बीच इसको छोटे छोटे पीसेस में कट करके मिक्सी जार में डाल देना है। और मिक्सी जार में डालने के बाद अब हम इसे पीस लेंगे। देखिए फाइन पाउडर बन जाएगा। अब इसे हम दो कटोरियों में डिवाइड कर लेंगे। पहले हमने एक बड़े बोल में निकाल लिया, अब हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो एक पार्ट में हम सूखा रख लेंगे और दूसरे पार्ट में हम थोड़ा सा दूध लेंगे और दूध को इसके अंदर डाल के हम इसका एक लिक्विडी डो, लिक्विडी पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा दूध करके डालें, एक बार में बहुत ज़्यादा दूध ना डालें। और जब ये दूध डालने के बाद अच्छा सा पेस्ट बन जाए तब हम इसमें डालेंगे हर्शी सिरप, या आपके पास कोई भी Chocolate Syrup हो तो आप उसे डाल दें, जिससे कि इसका टेस्ट बिल्कुल चॉकलेट की तरह आएगा। और इसे भी डाल के मिक्स कर लें। अब बारी आती है Sugar Syrup बनाने की। तो Sugar Syrup बनाने के लिए एक कटोरी में मैंने लिया है दो चम्मच के करीब चीनी और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक पतला सा घोल बना लेंगे। उसके बाद अब बारी आती है केक को बनाने की। तो सबसे पहले उस जो हमने चॉकलेट का सिरप बनाया है उसे थोड़ा सा प्लेट में लगा लें और लगाने के बाद एक एक करके ब्रेड के स्लाइसेस को रखते जाएं। ब्रेड के स्लाइस रखने के बाद इस पे डालें थोड़ा सा Sugar Syrup, जिससे कि ब्रेड थोड़ी सी नरम हो जाए, अंदर तक स्पॉन्जी हो जाए। उसके डालने के बाद अब हम इसमें जो चॉकलेट की हमने बना के रखी है मिक्सचर को उसे हम स्प्रेड करेंगे। ऐसे करते करते हम तीन स्लाइसेस को एक पर एक रखते जाएंगे। ये आप देख सकते हैं, अच्छे से लगाएं कि ब्रेड में हर जगह अच्छे से मिल जाएं। ऐसे हमने दूसरी स्लाइस रखी और हम सेम फॉर्मूले से सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे। Sugar सिरप डालेंगे और फिर जो चॉकलेट की हमने लेयर बना के वो पेस्ट बनाया है वो हम इस पर डालते जाएंगे। जब ये तीनों लेयर बन जाए तो अब हम बारी आती है हार्ट शेप बनाने की। तो हम दोबारा से थोड़ा सा पेस्ट प्लेट पे लगाएंगे और ये जो हाफ हमने हार्ट शेप बनाया था इसे हम सेट करेंगे। इसमें भी हम वैसे ही Sugar सिरप लगाएंगे और एक पर एक चॉकलेट्स लगाते हुए लेयर हम लगाते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमें अच्छे से चारों तरफ लगाना है। और ये देखिए इसकी जो लेयर है ये एक साइड से बनके तैयार है। अब दूसरी साइड भी सेम प्लेट में चॉकलेट लगाइए और ये जो एज है इसको ऐसे सेट कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं थोड़ी ही देर में हमें ये शेप हार्ट की तरह लगने लगी। बस चॉकलेट लगाना है, Sugar सिरप लगाना है और इसे असेंबल कर देना है। आप देख सकते हैं जैसे ये असेंबल हो जाएगा। अब ऊपर की सतह पर बहुत अच्छे से चारों तरफ से इस चॉकलेट के पेस्ट को लगा दें। अच्छे से लगाएं, कहीं भी बाकी ना रहे। आप देख सकते हैं मैंने कोने-कोने में अच्छे से लगा दिया है। ये देखिए चारों तरफ से घुमा घुमा के लगाएं। जब लग जाए तो अब हमने जो सूखा पेस्ट बना के रखा था, सूखा जो केक का चूरा बनाया था बिस्किट का, उसे हम इस पर अब अच्छे से लगा देते हैं ताकि इसका लुक बहुत ही अच्छा आए और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आराम आराम से इसे चारों तरफ से फैला के लगा दें। जब हम इसे चारों तरफ से लगा देंगे, जो एक्स्ट्रा गिरा है इसे हम एक टिश्यू पेपर की हेल्प से पोंछ लेंगे। ये देखिए एक्स्ट्रा जो भी है उसे हम टिश्यू पेपर की हेल्प से पोंछ लेंगे। अब बारी आती है जो हमने चॉकलेट जो अंदर का क्रीम बचाया था उसे हम आराम से बेल कर एक रिंग टाइप की शेप दे देंगे। आप देखिए इसे इस टाइप से, आप चाहें तो जैसे मर्जी वैसे डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने बहुत ही इजी तरीके से इसे डेकोरेट करा है और अब हम इसे केक के ऊपर अपने मन चाहे तरीके से सजा सकते हैं। ये देखिए मैंने ऐसे इसे सजाया है और उसी बॉल, उसी से एक छोटी-छोटी बॉल्स भी बना ली है उसी क्रीम से और मैंने इसे केक के ऊपर रख दिया। आप देख सकते हैं इसे इसी तरह आपको केक के ऊपर रखना है। और अब मेरे पास कुछ पड़ी हैं Gems, जिसे मैंने जेम्स से डेकोरेट करा। ये देखिए आप इसे मन चाहे तरीके से सजाएं, जैसा आपको अच्छा लगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी केक बनके बिल्कुल रेडी है। इसे देख के कोई नहीं कह सकता कि ये ब्रेड से बनी है। आप जब मर्जी इसे आराम से बनाएं, ना ओवन ना ही किसी चीज़ का झंझट। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये recipe? अगर recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ Subscribe कर लेना। मिलेंगे एक ऐसे ही नई इंटरेस्टिंग recipe के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching.